नमस्कार दोस्तों, मैं उमेश आप सभी का अपना यूट्यूब चैनल में फिर से बहुत बहुत स्वागत करते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया ही था कि आप अपने वोटर आईडी कार्ड को आधार कार्ड के साथ किस तरह से लैपटॉप डेस्कटॉप से कर सकते हैं। तो उस वीडियो में मैंने आपसे पूछा था कि अगर आप मोबाइल से करना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा, हम मोबाइल का भी प्रोसेस आपको बता देंगे। तो इस वीडियो में आपको हम बताएंगे कि आप मोबाइल से अपने वोटर आईडी कार्ड को आधार कार्ड के साथ कैसे लिंक करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले क्या करना है, अपने प्ले स्टोर में जाकर वोटर हेल्पलाइन एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। इसको यहाँ से ओपन कर लेते हैं। तो जैसे ही ओपन करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे एग्री करना है और नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है, जैसे कि मैं आपको क्लिक करके दिखा देता हूँ। अब आपके सामने जो है लैंग्वेज सेलेक्ट करने के लिए बोलेगा, जो भी लैंग्वेज आपको पसंद है आप सेलेक्ट करेंगे और गेट स्टार्टेड के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो वोटर हेल्पलाइन का डैशबोर्ड है इस तरह से ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पे सिंपल सा वोटर जो रजिस्ट्रेशन का बटन है ना, इस पर आपको क्लिक करना है। तो आपके सामने जो है कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे Form 6B भरना है हम सभी को। तो देख सकते हैं कि यहाँ पे जो ऑप्शन आपको मिल रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। अब आपके सामने जो है कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे let's start के बटन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे एक मोबाइल नंबर आपको डालना होगा, उस मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा जिसको डालकर आपको वेरीफाई करना है। चलिए हम फटाफट वेरीफाई कर लेते हैं। तो मेरे मोबाइल नंबर पे ओटीपी आ गया है। अब यहाँ पे वेरीफाई के बटन पर क्लिक कर लेंगे तो देख सकते हैं कि वेरीफाई हो जाएगा। अब यहाँ पे पूछेगा कि आपके पास आधार आईडी नंबर है कि नहीं है, तो आपको यहाँ पे सिंपल सा यस करना है। यस के बटन पर क्लिक रहने देना है, नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पे अपना जो है वोटर आईडी कार्ड नंबर आपको डालना होगा और उसके बाद अपना जो है स्टेट यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। तो चलिए हम वोटर आईडी कार्ड नंबर डाल देते हैं यहाँ पे। तो मैंने यहाँ पे वोटर आईडी कार्ड नंबर के साथ साथ स्टेट भी सिलेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पे प्रोसीड के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस वोटर आईडी कार्ड के में जो भी डिटेल्स होगा वो सामने इस तरह से डिस्प्ले हो जाएगा, जिसमें आपको सारा जानकारी मिल रहा है। आपको सिंपल सा नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है तो आपके सामने जो है सारा जानकारी इस तरह से खुल जाता है, जिसमें देख सकते हैं कि सारा जानकारी यहाँ बताया जाता है, जैसे कि आपका नाम है, आपका विधानसभा है, आपका ईपिक नंबर है। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पे जो है अपना आधार कार्ड नंबर डालना है। अगर आपके पास आधार कार्ड नंबर है तो आप डाल सकते हैं, नहीं है तो यहाँ पे टिक करेंगे। टिक करने के बाद यहाँ पे जो है बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स होते हैं जिसको देकर अपना जो है वोटर आईडी कार्ड को ऑथेंटिकेशन आप कर सकते हैं, जिसमें आपका बैंक पासबुक है, मनरेगा जॉब कार्ड है, ड्राइविंग लाइसेंस है, पैन कार्ड है। तो अगर आपके पास आधार कार्ड है तो आपको यहाँ पे अनटिक करना है और यहाँ पे आधार नंबर डालना है। नहीं है तो उस कंडीशन में आपको यहाँ पे डालना पड़ सकता है। यहाँ पे क्लिक करेंगे, डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करेंगे यहाँ से और आप यहाँ पे फॉर्म को फाइनल सबमिट करेंगे। बट है तो आपको यहाँ पे अनटिक करना है, यहाँ पे आधार नंबर डालना है, नीचे यहाँ पे मोबाइल नंबर, उसके नीचे ईमेल आईडी और आपको यहाँ पे प्लेस भरना है, जैसे कि जहाँ भी आप इस फॉर्म को फिल कर रहे हैं उसको यहाँ पे लिखेंगे और डाउन के बटन पे आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही डाउन के बटन पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने जो है प्रीव्यू का बटन आता है, जिसमें जो भी जानकारी दिया गया है उसको एक बार आप देख लेंगे, ठीक है। और उसके बाद आपको लगता है कि ये सही है तो ठीक है, सही नहीं है तो आप इसको यहाँ से कट करेंगे और सही कर लेंगे, ठीक है। और उसके बाद क्या करना है, लास्ट में यहाँ पे कंफर्म के बटन पे आपको क्लिक करना है और थोड़ा सा वेट करना है। तो आपका जो एप्लीकेशन है यहाँ पे सबमिट हो जाएगा, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे। और आपको जो एक रेफरेंस नंबर यहाँ पे मिला हुआ है, तो इसको आप चाहें तो नोट डाउन कर सकते हैं, बट नोट डाउन करने की कोई आवश्यकता नहीं है, आपको ओके पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे मान लीजिए एप्लीकेशन का जो स्टेटस है चेक करना है, तो उसके लिए एक्सप्लोर के बटन पे जाना है। यहाँ पे स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन का बटन है, इस पर क्लिक करेंगे तो आपने जो भी अप्लाई किया होगा यहाँ पे आ जाएगा, लेकिन अभी नहीं आ रहा है, थोड़ा सा आपको वेट करना होगा, यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है।
तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने आपको बता दिया कि जो मोबाइल में वोटर एप्लीकेशन है, वोटर हेल्पलाइन एप्लीकेशन है, जिसके माध्यम से अपने वोटर आईडी कार्ड को आधार कार्ड के साथ लिंक कर सकते हैं, मैंने जो है सारा जानकारी यहाँ पे क्लियर करके बता दिया है। फिर भी आपके मन में किसी प्रकार का क्वेश्चन होगा तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं, आपको जानकारी देने की कोशिश करेंगे। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप जहाँ भी रहें सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।